नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल पर। हम बात करने जा रहे हैं गुप्त Navratri पर और आपको राशि अनुसार देवी दुर्गा के कौन से रूप की पूजा करनी चाहिए ताकि आपको भी अपार दौलत, शोहरत, नाम और खुशियां अपनी जिंदगी में मिल सके। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार साल में चार नवरात्र होते हैं। साल के प्रथम मास चैत्र शुक्ल पक्ष में प्रथम नवरात्र होते हैं। उसके बाद में माघ मास में आती है माघी Navratri, जिसे हम गुप्त नवरात्र भी कहते हैं। आषाढ़ माह की Navratri के समान ही माघ मास की इस Navratri को भी गुप्त Navratri के रूप में मान्यता पूरी प्राप्त है। पर गोपनीयता की समानता जहां पर है वहीं इनमें एक बड़ी भिन्नता भी है, बहुत बड़ा डिफरेंस भी है। डिफरेंस ये है कि माघ माह का महीना अत्यंत पवित्र और पूजनीय माना जाता है। सूर्य की संक्रांति इसी माह में बदली है और सूर्य मकर राशि में पहुंचकर जनजीवन को सुखमय बना देते हैं। इस माह में तीर्थों को बहुत ही ज़्यादा महत्व भी दिया गया है और यहीं पे महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ भी जाता है। माघ माह के महीने में मंगोल से लेकर बंगाल की खाड़ी तक के तीर्थ स्थानों में साधु, संत, ऋषि, मुनि, ब्रह्म देवताओं का आगमन भी होता है। यही कारण है कि माघ माह को अति पावन माह भी माना जाता है। माघ माह के शुक्ल पक्ष का विशेष महत्व ये भी माना गया है और मौनी अमावस्या से पूर्णिमा तक का समय सबसे ज्यादा श्रेष्ठ माना गया है। इन्हीं कारणों से इस माह में सनातन वैदिक रीति के अनुसार तांत्रिक प्रथा के अनुसार ये माघ मास से शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से नवमी तक Navratri का विधान निश्चित किया गया है। देवी देवताओं को प्रसन्न करने और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए ये सबसे श्रेष्ठ समय माना गया है। और वेद व्यास जी, सनकादिक आदि ऋषियों ने प्रयागराज में देवी महात्म्य की महिमा इसी माह में गाई थी और समस्त देवताओं तथा ऋषि मुनियों ने सुनी थी। उसी देवी भागवत पुराण का पाठ करना, श्रवण करना या कराना इस Navratri में किसी भी पावन तीर्थ में बहुत ही ज़्यादा शुभ हो जाता है और फल भी उसी तरीके से बहुत अच्छा मिलता है। हरिद्वार, प्रयाग, काशी, कांचीपुरम, बंगाल, आसाम में इस गुप्त Navratri में वामाचारी तांत्रिक अपनी कठोर साधना करते हैं और इसी साधना को सर्वसाधारण कोई भी नहीं कर सकता। इसलिए संभवतः कौलाचार्यों, तांत्रिकों और अवधूतों तथा नागा बाबाओं ने इस माघ मास की Navratri को गोपनीय एवं रहस्यमयी बना दिया है। विकट घोर महामृत्युंजयी साधना इन्हीं दिनों में की जाती है, जिससे कि आपको और ज्यादा ताप मिले। जो दर्शक पूजन व साधना करते हैं वे अपनी समस्त एवं शक्ति के अनुसार मां भवानी की पूजा इस गुप्त Navratri में कर सकते हैं। पर ध्यान रखिएगा, इस बात का पूरा ध्यान रखने की जरूरत है कि सात्विक पूजा ही करनी चाहिए हमें।
हो सके तो माघ मास की Navratri में महासरस्वती, शारदा माई इनकी उपासना करनी चाहिए। इस प्रकार इस गुप्त Navratri में आप चाहें तो मां को प्रसन्न कर वरदान स्वरूप जीवन में आवश्यक सभी भौतिक संसाधनों की प्राप्ति कर सकते हैं। अब इस Navratri में आपकी राशि के अनुसार यदि कुछ खास उपाय करने से मनोकामना पूर्ति में कोई कमी नहीं रहती, तो इसी के चलते मैंने आपको पहले भी बताया था कि इस Navratri में आपको कौन से मंत्र का जाप करना चाहिए। अब मैं आपको बताने वाला हूं किस देवी के रूप की आपको पूजा करनी चाहिए। ऐसे में अगर इन नौ दिनों तक अगर कोई व्यक्ति अपनी राशि के अनुसार उपाय कर दे, जो मैं आपको उपाय सारे बता रहा हूं, अगर आप वो सारे उपाय कर दें तो उसकी मनोकामना पूरी होने की हंड्रेड परसेंट गारंटी हो जाती है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों की, तो आपको स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए। इसी के साथ दुर्गा सप्तशती या दुर्गा चालीसा का पाठ करना चाहिए। वृषभ राशि वालों को मां दुर्गा के महागौरी स्वरूप की पूजा करनी चाहिए और ललिता सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए। मिथुन राशि वालों को Navratri में देवी का दुर्गा यंत्र स्थापित कर मां ब्रह्मचारिणी की उपासना करनी चाहिए। कर्क राशि वालों को जातक मां शैलपुत्री की पूजा करनी चाहिए और लक्ष्मी सहस्त्रनाम का पाठ भी करना चाहिए। सिंह राशि वालों को यहाँ पे Navratri के दिन माँ कुष्मांडा की पूजा करनी चाहिए। इसी के साथ ही दुर्गा मंत्रों का जाप भी करना चाहिए। इसे विशेष आपको जो फल प्राप्ति चाहिए वो जरूर हो जाएगी। अब कन्या राशि वालों को माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना यहाँ पे करनी चाहिए और लक्ष्मी मंत्रों का विधि विधान से जाप करना चाहिए। तुला राशि वाले जातकों को माँ दुर्गा के महागौरी स्वरूप की पूजा करनी चाहिए। इसके साथ काली चालीसा का पाठ करना चाहिए। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ चाहिए अपनी ज़िंदगी में तो आप इसको ज़रूर कीजिएगा। वृश्चिक राशि वालों को स्कंद माता की पूजा व दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से शुभ फलों की आपको प्राप्ति होगी। धनु राशि वालों को माँ चंद्रघंटा का पूजन करना चाहिए। इसके साथ ही उनके मंत्रों का विधि विधान से, याद रखिएगा, विधि विधान से आपको जाप करना बहुत ही ज़्यादा शुभ लाभकारी रहेगा। मकर राशि वालों को Navratri में माँ कालरात्रि की पूजा और नवार्ण मंत्र का जाप करना चाहिए। इस राशि वालों के लिए माँ कालरात्रि की पूजा सबसे ज़्यादा बेस्ट रहने वाली है। बात करते हैं कुंभ राशि की, तो आपको कालरात्रि की पूजा करनी चाहिए। उसी के साथ प्रतिदिन देवी कवच का पाठ भी करना चाहिए। मीन राशि वालों के लिए माँ चंद्रघंटा की उपासना और उसके साथ में बगलामुखी मंत्र का जाप सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ फल देने वाला रहेगा। तो आशा करता हूं ये जो आपको इंफॉर्मेशन दी है मैंने, आप इसका पालन करेंगे। आखिर सनातन धर्म है क्या अपने सनातनियों के बिना? अगर हम इसको नहीं फॉलो करेंगे तो आगे आने वाली जनरेशन को कौन बताएगा कि इसका क्या अहमियत थी। आशा करता हूं आप भी ये करेंगे और अपने बच्चों को भी जरूर बताएंगे।
इसी के साथ में आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखिएगा, माता-पिता को बहुत ज़्यादा प्यार कीजिएगा, अपने घर में बुजुर्गों का आशीर्वाद प्राप्त कीजिएगा। इसी के साथ में धन्यवाद एवं जय श्री राम।